अगर कभी सेर आपके सामगे आए तो ये गलती भूल के भी मत करना नमबर वन सेर से बचने के लिए भागने की गलती बिल्कुल मत करना क्योंकि भैया सेर से तेज दोड़ी नहीं सकते नमबर टू अगर आपके आसपास कोई पेड हो तो उस पर चड़ने की भी गलती मत करना क्योंकि सेर पेड पर आसानी से जड़ सकते है 3. सेर की आँखों में तो बिल्कुल मत देखना इससे उसको लगएगा कि आप उसे चैलेंज कर रहे हो 4. सेर की तरफ फीट करके बिल्कुल खड़ा मत होना क्योंकि पीट पीचे हमला करने के लिए सेर पहले से रेडी रहेगा 5. सेर से बचने के लिए मरने की एक्टिंग तो करना ही मत क्योंकि एक बार ये भालू पर काम कर सकता है लेकिन सेर पी बिल्कुल नहीं 6. सेर या सेरनी कभी अपने बच्चों के साथ दिखे तो उसे आप को सो दूर ही रहना, क्योंकि अपने बच्चों के लिए एक मा कुछ भी कर सकती है 7. सेर के सामने कुछ भी करने से पहले ये जरूर देखना कि वा हमला करने वाला है भी या नही 8. अब सेर से बचने के लिए दोनों हाथों को खड़ करना है और जोर से चिलाना है ताकि सेर को लगेगा आप एक हीरो और बहादूर इंसान हो 9. फिर आपको दीरे दीरे पीछे हटते जाना है वो भी बिना पीठ दिखाए 10. लेकिन अगर फिर भी सेरा के उपर हमला कर दे तो आप उसके नात पर जोरदार मुक्तमान है